आपका गाड़ी जो है उस लायक नहीं है तो आप उसको लेके बिल्कुल भी नहीं जाएं। अगर आपकी पुरानी गाड़ी है बट सर्विस है, रेगुलर सर्विस है, तो वो उसके लिए सही है। अगर आप रेगुलर गाड़ी को चला रहे हैं, हर एक चीज ठीक है, वो सही है। बट अगर आपका नया गाड़ी है, आप रखे हुए। Hello friends, welcome back to my channel. तो गाइस आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं बात करने वाला हूँ, क्योंकि आप लोग देखे होंगे कि अक्सर Highway पे बहुत ज्यादा एक्सीडेंट होता है। कुछ कुछ अपने लापरवाही के कारण भी होता है और कुछ कुछ गाड़ी के लापरवाही के कारण भी होता है। तो कैसे क्या चीज होता है, हर एक चीज में बात करने वाला हूँ। जब कभी भी आप Highway पे ड्राइविंग करने के बारे में सोचते होंगे या फिर Highway पे अपने फैमिली के साथ कहीं लॉन्ग ट्रिप के बारे में सोचते होंगे, तो ये सारा चीज जो है चेक करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। और वो क्या क्या चीज है आज मैं सारा कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ, आपको कवर करने वाला हूँ, ताकि अगर आप भी अपने फैमिली के साथ Highway पे जा रहे हैं तो आप ये एक सेफ ड्राइविंग का मजा ले सके। तो गाइस इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, इसे थोड़ा भी स्किप ना करें। हो सकता है आपको इन्फॉर्मिंग पार्ट। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
मिस कर देंगे।
तो चलिए गाइस देर ना करते मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि Highway में कितना तरह का एक्सीडेंट होता है। आपने देखा होगा Highway में अगर आप नेचुरली एक्सीडेंट के बारे में बात करूं जिसमें प्रॉब्लम होती है, वो सबसे ज्यादा जो होता है वो सबसे पहला होता है कि टायर ब्लास्ट होता है, टायर बस्ट हो जाता है। नया टायर है वो बस्ट हो गया, कैसे क्या हो गया वो मैं आगे में बताऊंगा। सेकंड क्या होता है कि आप Highway में ड्राइव कर रहे हैं तो Highway जाहिर सी बात है दस पांच किलोमीटर के लिए नहीं कोई यूज करता, जाहिर सी बात है कोई लंबे ड्यूरेशन तक उसमें चला रहा है, किसी को एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाना रहता है, तो इसी तरह से जो उसका रेंज होता है बहुत ज्यादा हाई होता है। तो उस केस में क्या होता है कि आप देखे होंगे कि Highway का ज्यादा यूज करने से उसमें भी एक्सीडेंट हो गया, ड्राइवर नींद आ गई या ड्राइवर का आंख लग गया। अक्सर आप ये सारा चीज सुनते होंगे, वीडियो में देखे होंगे, न्यूज में सुने होंगे कि ऐसा आंख लग गया और ड्राइवर जाके एक्सीडेंट कर दिया। तीसरा सुने होंगे कि ड्राइवर भी सब कुछ ठीक था, आंख भी नहीं लगा था, बट ड्राइवर का दिमाग सो गया था। ड्राइवर देख रहा है कि भाई जा रहे हैं आगे खाई है, फिर आगे गाड़ी है, और वो जाते जाते गाड़ी को ठोकते चला गया। बट क्या आप उससे इंटरव्यू में आकर ड्राइवर से पूछेंगे कि ऐसा क्यों हुआ, तो वो बोला सर सब कुछ ठीक था, मेरा जो दिमाग है वो ऑफ हो गया, मेरा कंट्रोल ही नहीं हो पा रहा था, हाथ वगैरह सब कुछ ऐसा हो गया था, ऐसा बोलेगा। तो ये भी होता है, ये कैसे होता है वो भी मैं आगे बताऊंगा। और जो देखे हुए हैं कि बहुत सारे फैमिली के साथ में जाते हैं बहुत लॉन्ग ट्रिप में, पता चलता है उसका जो गाड़ी है वो ब्रेकडाउन हो गया। तो ये ब्रेकडाउन कैसा है, नया गाड़ी ब्रेकडाउन हो गया, ये भी आपको एक कॉमन मिलेगा, वो भी सारा चीज मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले जो पॉइंट के बारे में बात करूंगा कि अगर आप गाड़ी को लेके जाएं तो कैसा गाड़ी आपकी होनी चाहिए जो Highway के लिए सूटेबल हो। सबसे पहला मैं बताऊं, नई गाड़ी हो मतलब नहीं है, गाड़ी कभी भी डेढ़ से दो महीना तीन महीना खड़ी गाड़ी को कभी भी Highway पे मत लेके जाइए, कभी भूल के भी मत लेके जाइए। जब कभी भी आपको गाड़ी को Highway पे लेके जाना है, मुझे पता है कि कल मुझे पाँच सौ से छह सौ किलोमीटर का ड्राइव करना है, तो अगर आपको टाइम मिले तो सबसे पहले जो गाड़ी को आज दिन में निकालें, अच्छे तरीके से चलाएं, उसको अच्छे तरीके से चेक करें, कहीं से कुछ लीकेज वगैरह ना है, कूलेंट वगैरह चेक करें, सारा कुछ चेक कीजिए, उसके बाद ही आप Highway पे लेके जाइए। क्योंकि Highway एक ऐसा जगह होगा जहाँ पे आप देखेंगे जहाँ पे स्पीड का कोई लिमिट नहीं होता है, रेंज का कोई लिमिट नहीं होता है, उसी हिसाब से क्या होता है कि देखे हुए कि बहुत सारे लोग बोलते होंगे कि अरे Highway पे जा रहा है, ये सारा चीज चेक कर लेना, वो ठीक है, ये गाड़ी Highway के लिए नहीं है। बहुत सारे लोग से आप सुने होंगे कि प्रोफेशनल ड्राइवर से भी सुने होंगे कि सिटी के लिए तो ठीक है, Highway के लिए ठीक नहीं है, Highway में इसका हैंडलिंग सही नहीं है। तो ऐसा होता है, Highway जो होता है बहुत ही टफ, बहुत ही डिफिकल्ट चीज होता है। अगर आपका गाड़ी जो है उस लायक नहीं है तो आप उसको लेके बिल्कुल भी नहीं जाए। अगर आपकी पुरानी गाड़ी है बट सर्विस है, रेगुलर सर्विस है, तो वो उसके लिए सही है। अगर आप रेगुलर गाड़ी को चला रहे हैं, हर एक चीज ठीक है, वो सही है। बट अगर आपका नया गाड़ी है, आप रखे हुए तीन चार महीने से उसको यूज ही नहीं कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप उसको एक दो दिन चलाइए, उसको अच्छे तरीके से चेक कीजिए, then highway पे जाइए। होता क्या है, कुछ लीकेज वगैरह होगा माइनर, आप कंफ्यूजन में क्या अच्छा मेरा तो गाड़ी नया है, अब पूरा ओवर कॉन्फिडेंस में है और आप Highway में ले गए, पता चला कुछ ना कुछ लीकेज वगैरह हो गया, ब्रेक वगैरह में आपका फेल हो गया या फिर कूलेंट वगैरह लीक कर गया, तो इसमें आपका क्या होता है, गाड़ी ब्रेकडाउन हो जाती है। तो इसीलिए जब कभी भी जाए सबसे पहले जो है इंजन को अच्छे तरीके से चेक कर ले, टायर वगैरह को चेक कर ले, हर एक चीज को चेक करे, then आप Highway के लिए लेके जाए। सेकंड सेकंड क्या होता है, जब कभी भी आप घर से निकले तो सबसे पहला जो होता है स्टार्टिंग में आप एयर प्रेशर चेक करवा लिए चारों टायरों में, स्टेपनी के साथ में भी। होता क्या है ना कि बहुत सारे लोग सौ पचास किलोमीटर चला लेते हैं, then जाके एयर फिल करवाते हैं। होता क्या है कि अगर आप गाड़ी में कुछ दूर चलाने के बाद अगर एयर फिल डलवाएंगे तो इसमें जो होता है एयर वो हीट होने के कारण एयर मॉलिक्यूल्स फैलता है। तो अगर आप पैंतीस का पी एस आई अगर पॉइंट आप डलवाए हैं टायर में प्रेशर, तो वो ऑटोमेटिक चालीस पैंतालीस शो होगा। तो आप उस भरम में रहेंगे अच्छा मेरे टायर में तो प्रेशर पैंतालीस है, या फिर अगर आप देखेंगे नहीं और उसमें और ऐड कर देंगे तो वो और ज्यादा एयर प्रेशर बढ़ जाएगी। तो इसीलिए कोशिश करें जब स्टार्टिंग में गाड़ी निकाले ना, दस पांच किलोमीटर के अंदर में जो नियरेस्ट होगा वहां पे आप एयर प्रेशर डलवा ले। और क्या एयर प्रेशर जो रिकमेंड गाड़ी में करता है उसी एयर प्रेशर को आप रिकमेंड जो भी करता है गाड़ी उसी एयर प्रेशर को आप डलवाइए, ज्यादा ना ना उससे कम। देखिए बहुत सारे लोग होते हैं एवरेज के चक्कर में थोड़ा सा एयर प्रेशर ज्यादा बढ़वा के डलवाते हैं, और होता क्या है उसमें रिजल्ट क्या होता है कि अगर आप एयर प्रेशर थोड़ा और ज्यादा डलवाएंगे तो अगर आप कंटिन्यूअस गाड़ी को चला रहे हैं डेढ़ सौ दो सौ तीन सौ किलोमीटर में, तो वहां पे टायर बस्ट होना है। इसलिए होना है क्योंकि ऑलरेडी उसमें एयर मॉलिक्यूल्स जो होता है हीट होने के कारण बहुत ज्यादा फैलता है, और बहुत ज्यादा फैलने के कारण थोड़ा भी टायर कहीं से भी कमजोर या कुछ भी रहा तो एकदम बस्ट होगा, और वहां पे जैसे ही टायर बस्ट होगा तो आपका जो है स्टीयरिंग आउट हो जाएगा और आप कहीं पे भी जाके हिट कर सकते हैं, क्योंकि आपको थोड़ा भी समझने के लिए मौका ही नहीं मिलेगा। तो इसलिए ऐसी गलती कभी ना करें, जो प्रॉपर अमाउंट हो वही एयर प्रेशर डलवाए जब कभी भी आप Highway पे जाए। सेकंड, गाड़ी कभी भी तीन घंटे से ज्यादा मत खींच के चलाइए। देखिए तीन घंटे एक जो होता है बॉडी के लिए परफेक्ट तरीका होता है। तीन घंटे से अगर आप ज्यादा चलाएंगे ना, होता क्या ना, जब कभी भी आप स्टीयरिंग व्हील में बैठेंगे सबसे पहले क्या होता है कि आपको जो है Highway पे चल रहे हैं तो वहां पे टॉप गियर लगा दिए। बहुत सारी गाड़ियों में होता है क्या, क्रूज कंट्रोल, क्रूज कंट्रोल में भी स्पीड सेट कर दिए। अब आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ स्टीयरिंग संभाल रहे हैं, ना आप एक्सेलेरेटर पे पैर रख रहे हैं, ना फिर आपका क्लच का यूज हो रहा है, ना ही आपका गियर का यूज हो रहा है, क्योंकि टॉप गियर में आप आराम से चल रहे हैं। तो उस केस में क्या होता है कि आप सिर्फ सिंपल आगे देख रहे हैं, जब हाथ पैर का मूवमेंट ही नहीं होता तो वहां पे आपको धीरे धीरे नींद आने लग जाती है, क्योंकि आप थके हुए रहते हैं ऑलरेडी। तो अगर आप तीन चार घंटे कंटिन्यूस चलाएंगे आपको नींद आना ही आना है, ठीक है।
उसमें
तो इसीलिए क्या होता है कि मैक्सिमम एक्सीडेंट होता है जो आंख लगने के कारण। तो इसीलिए कभी भी तीन घंटे से ज्यादा मत चलाइए। अढ़ाई तीन घंटे चलाने के बाद थोड़ी देर के लिए पंद्रह से बीस मिनट का आप ब्रेक लें, थोड़ा रिफ्रेश वगैरह हो, गाड़ी भी कूल डाउन हो जाएगी, टायर का जो टेम्परेचर वो भी कूल डाउन हो जाएगा, सारा कुछ नॉर्मल हो जाएगा, थोड़े आप भी रिलैक्स हो जाएंगे, उसके बाद फिर से चलाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट तीन घंटे से ज्यादा कभी भी ना चलाइए। सेकंड क्या होता है कि अगर आप कंटिन्यूअस गाड़ी को चला रहे हैं, देखिए होता क्या है ना कि बॉडी एक ओवर कॉन्फिडेंस हो जाएगा, कुछ ड्यूरेशन में चलने के बाद बॉडी आपका ओवर कॉन्फिडेंस हो जाएगा, कुछ समय के बाद आपका जो दिमाग है वो शांत हो जाएगा, आपको कंट्रोल ही नहीं रहेगा। पता चला आप देखते देखते किसी को ठोक देंगे और आपको सब पूछा जाएगा तो आप बोलेंगे भाई मैं तो जगा था बट मेरा दिमाग है वो सो गया था, आंख खुली है बट आप सो गए। तो ये सारा चीज होता है, ये कॉमन है। तो इसीलिए कभी भी तीन घंटे से ज्यादा गाड़ी को मत चलाइए, ठीक है। उसके बाद आप गाड़ी से बाहर निकलिए, बॉनेट खोलिए, इसका जो है ब्रेक ऑयल वगैरह चेक कीजिए, थोड़ा सा कूलेंट वगैरह चेक कीजिए, बॉडी के नीचे देखिए कुछ लीकेज वगैरह तो नहीं है, ये सारा चीज चेकअप करते रहिए। उससे क्या होता है कि आप भी सेफ है, आपकी फैमिली भी सेफ है। कुछ एक्सीडेंट होने से पहले अगर आप कुछ चेकअप कर ले रहे हैं तो ये आपके लिए भी बढ़िया और आपकी गाड़ी के लिए भी बढ़िया। अगर सपोज कुछ लीकेज वगैरह हो रहा है तो सबसे पहले आप जाकर के मैकेनिक को दिखा सकते हैं, आपकी इंजन सेफ हो सकता है। बट अगर कुछ लीक हो गया, कंटिन्यूअस चल रहे हैं, आप सोचेंगे कि इंजन का चेकलाइट आ जाएगा, बट इंजन के चेकलाइट बहुत सारी चीजों में नहीं आएगा। जैसे अगर आपका कोई लीकेज वगैरह हो गया कूलेंट में, खास करके कूलेंट ड्रेन हो गया, तो आपका चेकलाइट कभी भी नहीं आएगा। कूलेंट वगैरह में वैसा कोई सेंसर बना ही नहीं है, क्योंकि अंदर में जब जैसे ही पानी का जो टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, पानी या फिर कूलेंट जो भी निकल जाएगा, तो पानी या फिर कूलेंट हीट होता तो टेम्परेचर शो होगा। जब कूलेंट रहेगा ही नहीं रहेगा तो कैसे भी कोई भी सेंसर शो ही नहीं कर पाएगा। तो उस केस में क्या होगा कि जब पूरा इंजन का खत्म हो जाएगा आपका, जब आपके चैम्बर वगैरह में प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाएगा, then आपका जाके चेक लाइट चालू होगा। उस केस में क्या होगा, आपका चेक लाइट ऑन होने से भी कोई फायदा नहीं है, आपका पूरा का पूरा इंजन खत्म हो चुका होगा। तो इसीलिए रेगुलर कभी भी लॉन्ग ड्यूरेशन पे चले तो थोड़े दूर पे रुक करके चेक करते रहे। उस केस में अगर कोई प्रॉब्लम होगा भी तो आप इंस्टेंट उसको ठीक भी करवा सकते हैं, कोई मेजर फॉल्ट होने से पहले। तो बस ये सारा चीज था आपके प्रिकॉशन। आप जब कभी भी गाड़ी ले तो ये सारा कुछ चेक करके जाए, तो इससे क्या होगा, मैक्सिमम से मैक्सिमम जो एक्सीडेंट होने वाली चीजें हैं या फिर कोई इंसिडेंट होने वाली चीजें हैं, इसको आप पहले से रेक्टिफाई कर सकते हैं और आप भी सेफ रह सकते हैं, अपने फैमिली को भी सेफ रख सकते हैं और आप अपनी गाड़ी को भी सेफ रख सकते हैं। तो गाइस इससे रिलेटेड कोई कंफ्यूजन, कोई क्यूरीज है तो आप मुझे सिंपल कमेंट करें, मैं वहां पे जरूर रिप्लाई करूंगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो गाइस आज के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।